हेलो वाईस आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो मारा Redmi Note 13 5G Phone है तो Redmi Note 13 5G Phone की Settings बजा कर आप कैसे Redmi Phone में Touch Sound को कैसे Off कर सकते हैं और कैसे Touch Sound को बंद कर सकते हैं Redmi phone में तो आज हम वीडियों बताने वाले हैं तो वीडियों start कर लेते हैं तो simply आप देख सकते हैं कि phone icons आइकन से show हो रहे हैं जिसमें से आपको settings पर आना है click करते ही phone settings से open हो जाएगा तो आप कैसे touch sound को off कर सकते हैं और बंद कर पाएंगे अपने phone में तो simply आप देख सकते हैं setting से show हो रहा है तो आपको sound and vibrations पर click करना है click करते sound and vibration settings open हो जाएगा तो आप कैसे touch sound को off कर सकते हैं जैसे आप phone को touch करते हैं तो उसमें sound बगार आप शो हो रहा है तो कैसे off कर पाएंगे तो इसके लिए simply बस आपको जाना होगा इस additional settings पर जहांसे बस आपको turn off करना है जिससे आपको phone का touch sound आफ हो जाएगा और कोई भी sound show नहीं करेगा और on करते हैं तो touch sound show करता है तो इस तरह से touch sound को turn off कर सकते हैं phone में तो आपको वीडियो अच्छे लगी तो like and subscribe करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में thank you